और ये क्या चल रहा है भाई, ये इन दोनों के बीच क्या चल रहा है? एक सो रहा है, एक जाग रहा है, ये क्या कर रहे हो तुम दोनों? हे मेरे प्यारे दोस्तों, तो वापस से हम आ चुके हैं Minecraft की दुनिया में। जी हाँ गाइस, काफ़ी टाइम हो गया हमने Minecraft नहीं खेले, तो मैंने सोचा क्यों ना भाई आज खेला जाए Minecraft. और पिछली बार आपको तो पता है भाई मैंने इस डॉगी को टेम किया था, और हाँ इसके लिए भाई साहब मैंने एक छोटा सा घर भी बनाया है। और अभी हम आज क्या करने वाले पता है, आज हम विलेजर को लेकर आने वाले भाई, मतलब बहुत ही मज़ा आएगा भाई। विलेजर हमारे साथ रहेंगे और हमारा काम भी करेंगे ना भाई। चलो भाई सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है हमारे प्यारे डॉगी का घर। और हाँ भाई अभी तक मैंने इसका नाम नहीं रखा भाई, कहाँ गया वो, ये देखो ये है हमारा प्यारा डॉगी। और पिछली बार मैंने इसको टेम किया था। चलो भाई, और हाँ भाई एक बात तो मैं आपको बताना भूल गया भाई, ये जो हमारा डॉगी है ना वो शीशे के आर पार भी आ सकता है भाई। ये तो मैंने पहली बार देखा है भाई, अगर आप लोगों ने देखा है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखना। हाँ वो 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 ये देखो भाई, मतलब कि भाई साहब शीशे के आर पार भी आ सकता है ये। चलो ओए इधर आजा भाई, ये अगर मेरे से दूर चला गया ना भाई मेरे को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अभी एक काम करते हैं, इसको यहाँ पर बिठाते हैं और अभी हम चलते हैं भाई गांव की तरफ, क्योंकि भाई साहब हमें आज है ना विलेजर को लेकर आना है। चलो इसको बंद कर दिया मैंने, और इसके लिए मुझे चाहिए एक बोट। चलो भाई सबसे पहले देखना पड़ेगा कि मेरे पास बोट है कि नहीं है भाई। पता नहीं भाई बोट होगी कि नहीं, नहीं है भाई मेरे पास बोट तो है ही नहीं भाई। तो अभी हमें बोट बनानी, और बोट बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, सबसे पहले हमें चाहिए स्टिक, और उसके बाद हमें चाहिए सोवेल। जी हाँ चलो भाई यहाँ से एक सोवेल ले लेते हैं, और ये बन गई हमारी बोट गाइस। चलो भाई अभी हमें एक और चीज़ चाहिए, और वो हमें यहाँ पर मिलेगी, ये रही भाई लीड। जी हाँ भाई इसकी मदद से भाई साहब हम विलेजर को यहाँ पर लेकर आ सकते हैं भाई। चलो भाई फटाफट से चलते हैं और देखते कि भाई साहब विलेजर को हम लेकर आ सकते हैं कि नहीं आ सकते। मैंने पूरी तैयारी कर ली है भाई। जब पिछली बार मैं यहाँ पर आया था ना भाई, तो मेरे को एक दो विलेजर तो यहाँ पर दिखाई दिए थे, लेकिन अभी नहीं पता मेरे को कि यहाँ पर है कि नहीं है भाई। सबसे पहले तो मुझे विलेजर को ढूंढना पड़ेगा ना भाई। चलो भाई देखते कि विलेजर हमें मिलते हैं कि नहीं मिलते। ओके तो गाइज मुझे यहाँ पर कुछ आवाज़ आ रही है, तो शायद यहीं कहीं हो सकता है। चलो देखते। वो यहाँ पर है भाई, ये देखो। चलो भाई अभी एक काम करते हैं, बोट को यहाँ पर रखते हैं और देखते हैं। वो भाई साहब कमाल हो गया भाई, ये तो बैठ गया। और अभी इसको यहाँ पर लगा देते। चलो भाई एकदम आराम से लेकर जाने वाले भाई। और अभी मेरे को दूसरा विलेजर भी ढूंढना पड़ेगा। वो यहाँ पर गोलम भी है भाई। एक काम करते हैं ना भाई, इसको भी इसमें बिठा लेते हैं। लेकिन भाई साहब क्या इसमें दो लोगों को हम बिठा सकते हैं क्या? चलो भाई ट्राई कर सकते हैं। हेलो गोलम भाई, चलो भाई आप भी बैठ जाओ, अकेले यहाँ पर क्या करोगे मेरे भाई। चलो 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 भाई साहब बैठ जाओ प्लीज़। अरे गोलम बैठ जा। वो तेरी भाई कमाल हो गया, एक साथ दो दो बैठ गए भाई। चलो भाई सबसे पहले काम करते, आराम से लेकर जाएंगे। अगर ये टूट गई तो भाई साहब ये लोग वापस से भाग जाएंगे। चलो भाई बहुत ही आराम से लेकर जाना पड़ेगा।
One minute, 37 seconds later.
Okay तो गाइज फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने घर के पास और अभी मुझे इसको निकालना पड़ेगा भाई। बहुत ही अच्छा रास्ता मैंने बनाया था बीच में, लेकिन अभी दिक्कत ये है ना कि अभी इसको निकालना पड़ेगा। चलो इसको भी निकालो, इसको भी निकालो और इसको भी निकालो और इसको भी तो निकालना पड़ेगा भाई। अभी मुझे डर इस बात का है भाई, ये विलेजर है ना कहीं अपने गांव वापस ना भाग जाए भाई। चलो अभी मुझे इसको अंदर खींचना पड़ेगा और फटाफट से मुझे गेट बंद कर देना पड़ेगा भाई। चलो अभी तो ये बोट में बैठा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी इसको तोड़ देते। चलो ये अच्छी बात हो गई। अभी मुझे इसको यहाँ पर बंद करना पड़ेगा भाई। मुझे डर इस बात का कि भाई ये विलेजर भाग ना जाए। चलो इसको यहाँ पर लगाओ और यहाँ पर मैं गेट लगाने वाला हूँ। मुझे बहुत ही डर लग रहा है भाई। मुझे डर इस बात का कि ये गांव वाले हैं ना वापस से अपने गांव की तरफ ना भाग जाए। वो ये तो गलत लग गया भाई। चलो इसको निकालो और अभी मैं इसको यहाँ पर लगाने वाला हूँ। चलो भाई ये लग गया, ये तो अपना काम हो गया। चलो भाई पहले अंदर जाओ और इसको बंद करो भाई, क्या पता ये भाग जाएंगे। चलो पहले इसको निकालो, इसको भी निकालो। मुझे बहुत आराम से काम करना पड़ेगा भाई। मुझे अभी इस बोट को निकालना पड़ेगा, लेकिन कैसे निकालूंगा भाई? हेलो, अरे भाई उतर जाओ ना प्लीज़, यहाँ पर रहने का है आप लोगों को भाई। हेलो, अबे क्या देख रहे हो भाई? लगता है ये लोग ऐसे तो मानेंगे नहीं। मुझे इस बोट को तोड़ना पड़ेगा, लेकिन भाई अगर मैंने इस बोट को तोड़ा और गलती से किसी को लग गया ना भाई तो अपनी बैंड बजने वाली है। बहुत ही वो नहीं, गलती हो गई भाई, मर गई। ये गोलम मेरी बैंड बजा देगा भाई। चलो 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 निकालो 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 इसको। ओके निकल गई। वो ओ भाई मेरे को पता था भाई ये गोलम मेरी बैंड बजा देगा भाई। लेकिन भाई अच्छी बात ये है कि ये भूल गया है, बिल्कुल भी भूल गया कि मैंने इसको मारा था भाई। चलो भाई ये तो अपना काम हो गया। अभी मेरे को एक और काम करना है, मेरे को एक और विलेजर को लेकर आना पड़ेगा ना।
A few moments later.
Okay तो गाइज अभी हम वापस से आ चुके हैं विलेज के पास और अभी मुझे एक और विलेजर की तलाश है भाई। वो ये रहा भाई। ओ ये क्या हो गया? अबे यार ये बोट यहाँ पर कैसे रह गई भाई? चलो इसको निकालो फटाफट। और अभी मुझे इस विलेजर को अपने घर के पास लेकर जाना पड़ेगा ना भाई। Hello sir, how are you? इधर देखो, बैठ जाओ। अरे सर प्लीज़ प्लीज़ बैठ जाओ यार, ऐसे नाराज़ मत हो सर। देखो देखो मानता हूँ मेरे से गलती हो गई, मैंने गोलम को मारा था थोड़ा, लेकिन भाई ऐसी गलती मत करना भाई, प्लीज़ आ जाओ प्लीज़, अभी नहीं करूँगा मैं। चलो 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 बैठ जाओ। बैठ गया क्या? वो ये बैठ गया कि नहीं बैठा भाई, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। चलो एक काम कर, अरे बैठ गया जी जी एकदम बैठ गया भाई। अभी इसको यहाँ पर मैंने लगा दिया है। अभी मुझे बहुत आराम से एकदम संभल कर खेलना पड़ेगा भाई। अगर ये बोट गिर गई ना तो ये विलेजर उतर कर वापस भागने वाला है, लेकिन ऐसी गलती मैं बिल्कुल नहीं करने वाला भाई। मुझे कोई जल्दी नहीं है, बहुत आराम से लेकर जाने वाला हूँ इसको।
A few moments later.
तो चलो गाइज फाइनली हम पहुंच चुके हैं अपने घर के पास और एक विलेजर तो बाहर घूम रहा है। और ये क्या है, हेलो गोलम भाई, चलो बाहर निकलो। अभी मुझे इसको बाहर धक्का देना पड़ेगा भाई। अगर ये अंदर रहा और गलती से भी मैंने गलती से भी विलेजर को टच कर लिया ना भाई, तो ये वापस से अपनी बैंड बजाने वाला। तो एक काम करते पहले इसको धक्का मारते। चलो सर निकलो बाहर, निकलो बाहर निकलो। वो वो भाई ये तो बहुत बड़ी गलती होगी भाई। तत तेरी भाई, अभी मैं क्या करूं। चलो ट्राई तो करना ही पड़ेगा, इस बोट को निकालना पड़ेगा भाई। मगर अगर गलती से भी पिछली बार की तरह लग गया ना भाई तो अपनी तो बैंड बजने वाली है। चलो एकदम आराम से, एकदम आराम से, एकदम आराम से। वो वो निकल गई। नहीं नहीं, सॉरी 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 सर, अरे गलती से लग गई, जानबूझ के नहीं मारा भाई मैंने। थत तेरी, ओ गया काम से भाई, ये कितनी तेजी के साथ आ रहा है मेरी तरफ। ओ भाई भागो भागो भाई साहब, अब तो इससे बचना नामुमकिन है भाई, बिल्कुल नामुमकिन है भाई। थत तेरी की, ये तो बहुत बड़ी गलती होगी भाई। चलो अंदर चलो, अंदर चलो फटाफट। सर देखो जाने दो सर, गलती हो गई। अरे जानबूझ के नहीं मारा सर। ओ भाई ये अभी भी मेरे पीछे आ रहा भाई, अभी मैं क्या करूं भाई, इसका क्या करूं भाई। मुझे लगता है मेरे को मरना ही पड़ेगा। और इसको मैं ये दे सकता हूँ क्या? चलो ये ले लो, मान जाओ बात तो मान जाओ। नहीं नहीं, तत तेरी की भाई, ये तो अपनी बैंड बजाने के बाद भी हमसे नाराज़ है भाई। चलो अभी देखते हैं। वो लगता है ये भूल गया, मतलब कि अगर उसने हमें एक बार मारा तो दूसरी बार नहीं मारेगा। चलो ये तो अच्छी बात है भाई। लेकिन भाई साहब मेरे दो विलेजर कहाँ चले गए भाई? अरे भाई साहब ये तो दिक्कत हो गई। अभी एक काम करते, सबसे पहले इसको ठीक करते और इसका गेट भी लगा देते हैं। और दोनों विलेजर को भाई साहब मेरे को वापस से इसके अंदर कैद करना पड़ेगा ना। चलो इसको यहाँ पर लगा दिया मैंने और इसको भी लगाओ भाई। ओके यहाँ तक लगाना पड़ेगा भाई, पूरा का पूरा भाई। कितना बड़ा रास्ता बनाया था मैंने विलेजर के लिए, और अभी मुझे इसको ठीक भी तो करना पड़ेगा। ओके तो अभी ये ठीक हो चुका है। ओ ये विलेजर यहाँ पर घूम रहा है। चलो भाई सबसे पहले मुझे यहाँ पर गेट लगाना पड़ेगा, एक यहाँ पर लगाऊंगा और एक यहाँ पर। वो ये तो गलत लग गया भाई, चलो इसको निकालना पड़ेगा। ये रही मेरी एक्स, सबसे पहले इसको निकालो भाई। और अभी रात भी होने वाली है और मैं देखना चाहता हूँ कि विलेजर सोते हैं कि नहीं सोते भाई। अगर वो वापस से भाग गए ना भाई तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। चलो एक और गेट कहाँ गया, चलो ये रहा, इसको यहाँ पर लगाओ, अभी सही है। ओ ये देखो एक विलेजर यहाँ पर सो गया है भाई।
वो बहुत अच्छी बात है। और अभी हम भी सोने वाले हैं भाई, बहुत रात हो गई है, हम थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने वाले हैं। बहुत हो गया भाई आज का काम।
The next day.
तो गाइज अभी मैं गया था विलेज के पास देखने के लिए कि भाई वहाँ पर एक और विलेजर है कि नहीं है भाई, लेकिन मेरे को कोई नहीं मिला। और उसी बीच जैसे ही मैं वापस आकर देखता हूँ तो भाई ये देखो क्या चल रहा है दोनों के बीच। और वहाँ पर देखो भाई वो एक छोटा विलेजर आ चुका है भाई, मतलब कि इन दोनों के बीच गुफ्तगू चल रही है भाई, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ी है भाई। और ये सो रहा है और ये जाग रहा है, ये मेरे को बिल्कुल समझ में नहीं है। लेकिन चलो अच्छी बात है कि एक और विलेजर आ गया मेरे पास भाई। वो कितना क्यूट है भाई ये, मज़ा ही आ गया भाई। अभी मैं देखने गया था विलेज के पास कि भाई मेरे को एक और विलेजर वहाँ पर मिलता है कि नहीं मिलता, लेकिन भाई साहब यहाँ पर तो मेरे को एक छोटा सा विलेजर मिल गया। और अभी हमें बहुत सारे विलेजर मिलने वाले। ओए ये कहाँ से आ गया? ओए तेरी तो ऐसी की तैसी, चल निकल यहाँ से, पतली गली पकड़। चलो भाई इसकी भी बैंड बज गई। तो गाइस आज का ये गेम प्ले यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।